नमस्कार, मैं हूं संयोग जैन। एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे स्पेशल प्रोग्राम आगे बढ़ता rajasthan में। आज के इस एपिसोड में हम बात करेंगे सरकार की हर घर नल कनेक्शन स्कीम की। rajasthan के कई गांव और ढाणियों के लोगों को पानी के लिए घर से कई किलोमीटर दूर जाना पड़ता है। इसके सोल्यूशन के लिए देश भर में हर घर नल कनेक्शन योजना प्रगति पर है। rajasthan में योजना में 20% से अधिक परिवारों को घरों में नल कनेक्शन मिल चुके हैं। 2024 तक सरकार ने हर घर में नल कनेक्शन देने का लक्ष्य रखा है। तो आगे बढ़ता rajasthan में देखते हैं इस योजना में कितनी हुई है प्रगति। राज्य में कोरोना महामारी संकट के अनलॉक होते ही विकास की रफ्तार बढ़ने लगी है। इस कड़ी में आज हम देखेंगे कि CM Ashok Gehlot ने खनन क्षेत्र में दिए जाने वाले पट्टों को लेकर बड़ा फैसला लिया है। किसानों का मान रखते हुए बिजली बिलों में अनुदान देने की भी घोषणा की है। वहीं jodhpur को कई कार्यों की सौगात दी है और सरकार ने स्कूलों के लिए कंप्यूटर अनुदेशकों की नियमित भर्ती करने का भी फैसला लिया है। तो आइए देखते हैं विकास समाचार।
मुख्यमंत्री गहलोत ने खनन क्षेत्र में बड़ा फैसला किया है। इसमें अब खातेदारों के रजिस्टर्ड सहमति धारक को भी खनन का पट्टा और क्वारी लाइसेंस भी मिलेगा। इसको लेकर खान मंत्री प्रमोद जैन भाया और खनन विभाग ने फैसले को अमली जामा पहनाया है। मंत्री भाया का मानना है कि इससे लोकल लेवल पर रोजगार बढ़ेगा और निवेश भी होगा। इस फैसले के अनुसार करीब 2000 नए खनन और क्वारी लाइसेंस बनने की संभावना है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने प्रदेश के किसानों का मान बढ़ाते हुए उनको बिजली बिलों में अनुदान देने का फैसला लिया है। इसके लिए राज्य में मुख्यमंत्री किसान मित्र ऊर्जा योजना के प्रारूप को मंजूरी दी गई है। इससे कृषि उपभोक्ताओं को बिजली बिलों पर प्रति माह 1000 रुपए या प्रति वर्ष अधिकतम 12,000 रुपए का अनुदान मिलेगा। योजना बिलिंग माह मई 2021 से लागू होगी। इसमें विद्युत वितरण निगम की ओर से कृषि उपभोक्ताओं को 2 महीने की बिलिंग व्यवस्था के अनुसार बिजली बिल जारी होंगे। यह अनुदान राशि सामान्य श्रेणी ग्रामीण कृषि उपभोक्ताओं को मीटर और फ्लैट रेट श्रेणी दोनों में दिए होगी। यह अनुदान बिजली वितरण निगमों की कोई राशि संबंधित उपभोक्ता पर बाकी नहीं होने पर ही मिलेगी। अगर कोई उपभोक्ता बिजली दुरुपयोग या बिजली चोरी का दोषी है तो अनुदान का लाभ नहीं मिलेगा।
rajasthan और मध्य प्रदेश की सीमा पर सेवरपाली गांव के आसपास के लोगों को आने जाने में अब सुविधा मिलेगी। इसके लिए चंबल नदी पर नए पुल को बनाने के लिए प्रशासनिक वित्तीय मंजूरी दे दी गई है। सीएम गहलोत ने पुल के लिए 84 करोड़ रुपए की वित्तीय स्वीकृति दी है। मुख्यमंत्री ने 2021-22 के बजट भाषण में इसकी घोषणा की थी। गृहनगर jodhpur और जिले के विकास के लिए CM Ashok Gehlot लगातार प्रयास कर रहे हैं। इस क्रम में सीएम गहलोत ने वीसी के जरिए कई विभागों के 832.57 लाख के विकास कार्यों का लोकार्पण शिलान्यास किया। इस दौरान मुख्यमंत्री गहलोत ने यूडीएच और पीडब्ल्यूडी से जुड़े कई कार्यों को जल्द ही हल करने का भरोसा दिया। इस कड़ी में सीएम गहलोत ने jodhpur और दूसरे विधानसभा क्षेत्रों को कई सौगातें दी हैं। jodhpur नगर निगम दक्षिण के लिए 280 लाख के 4 विकास कार्य और निगम उत्तर के लिए 161 लाख के 3 कार्यों का शिलान्यास किया। साथ ही दोनों ही नगर निगम के कई कार्यों का भी गहलोत ने शिलान्यास किया। भोपालगढ़ में सड़कों के लिए और लोहावट में कई शिलान्यास किए। साथ ही लोहावट देचू सड़क को चौड़ा करने और शेरगढ़ विधानसभा क्षेत्र में 1650 लाख रुपए के कार्य का शिलान्यास किया। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की अध्यक्षता में राज्य मंत्रिमंडल और मंत्रिपरिषद की बैठक में विद्यार्थियों के हित में अहम फैसला लिया गया है। इस फैसले में विद्यालयों के लिए कंप्यूटर अनुदेशकों की नियमित भर्ती की जाना तय किया गया। इसका मकसद राज्य के सरकारी स्कूलों में विद्यार्थियों को कंप्यूटर शिक्षा से जोड़ना है। इसमें मुख्यमंत्री द्वारा की गई बजट घोषणा के क्रम में सृजित कंप्यूटर अनुदेशकों के नए कैडर के लिए अब नियमित भर्ती की जाएगी। सूचना सहायक के पद पर आरक्षित सूची से नियुक्ति के लिए rajasthan कंप्यूटर और अधीनस्थ सेवा नियम 1992 में संशोधन को मंजूरी दी गई है। राज्य के ग्रामीण विकास और पंचायती राज विभाग में आरआरटीएस के अधिकारियों को अब शीघ्र ही पदोन्नति मिलेगी। मुख्यमंत्री गहलोत ने इस सेवा के अधिकारियों को पदोन्नति के अवसर देने के लिए कैडर में पदों का पुनर्निर्धारण और नवीन पदों का सृजन करने के प्रस्तावों का अनुमोदन किया है। इसमें rajasthan ग्रामीण विकास राज्य सेवा संवर्ग के 297 पदों का पुनर्निर्धारण किया है। इसमें कनिष्ठ वेतन श्रृंखला में 189 पद, वरिष्ठ वेतन श्रृंखला में 67 पद, चयनित वेतन श्रृंखला में 31 और सुपर टाइम स्केल वेतन श्रृंखला में 10 पद प्रस्तावित हैं।
राज्य के सरकारी कर्मचारियों के निधन के बाद उनके आश्रितों को दी जाने वाली अनुकंपा नियुक्ति के मामलों में सरकार शिथिलता दे रही है। ऐसे मामले में सीएम गहलोत ने अनुकंपा नियुक्ति के लिए मिले 68 आवेदनों में शिथिलता दी है। अनुकंपा नौकरी के नियमों में सरकारी कर्मचारी की मृत्यु के बाद आश्रित को 90 दिन में आवेदन करना होता है। साथ ही आश्रित के नाबालिग होने पर बालिग होने के 3 वर्ष में ही आवेदन करने का प्रावधान है। लेकिन सीएम ने ऐसे ही कुछ मामलों में संवेदनशील निर्णय लेकर आश्रित परिवार को फायदा दिया है। प्रदेश में चिकित्सा सुविधाओं और रोजगार को बढ़ावा देने के लिए राज्य की गहलोत सरकार लगातार प्रयास कर रही है। CM Ashok Gehlot ने इस कड़ी में rajasthan स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय यानी RUHS में प्रोफेसर से लेकर सीनियर रेजिडेंट तक कई संवर्ग में 44 अतिरिक्त पद सृजित करने का निर्णय लिया है। साथ ही संबंधित प्रस्ताव का अनुमोदन भी कर दिया है। इसके अनुसार RUHS में प्रोफेसर का एक पद, सह आचार्य के 10, सहायक आचार्य के 18, वरिष्ठ प्रदर्शक के 6 और सीनियर रेजिडेंट के 9 अतिरिक्त पद सृजित किए गए हैं। वहीं महाविद्यालय के इमरजेंसी मेडिसिन विभाग में सीनियर प्रदर्शक के 9 पदों में भी परिवर्तन करने के प्रस्ताव की स्वीकृति दी गई है। प्रदेश में चिकित्सा सुविधाओं के विस्तार के लिए सरकार कई विकास कार्य शुरू कर रही है। इस कड़ी में राजधानी jaipur के हवामहल क्षेत्र के कंवरनगर में नए कॉलेज भवन के बनने का रास्ता साफ हो गया है। इसको लेकर मुख्य सचेतक डॉक्टर महेश जोशी ने प्रयास किए हैं। अब उच्च शिक्षा निदेशालय, माध्यमिक शिक्षा निदेशालय और यूडीएच मंत्रालय द्वारा और यूडीएच मंत्रालय स्तर पर इसका फैसला हुआ है। 7400 वर्ग मीटर में कॉलेज भवन बनाने के लिए राजकीय उच्च माध्यमिक कन्या विद्यालय की खाली पड़ी जमीन चिन्हित की गई है। राजधानी jaipur के किशनपोल विधानसभा क्षेत्र में डिस्पेंसरी के नए भवन का शिलान्यास किया गया। चिकित्सा मंत्री रघु शर्मा ने वीसी में विधायक अमीन कागजी के साथ जुड़ते हुए डिस्पेंसरी के नए भवन की सौगात दी। आपको बता दें कि शास्त्री नगर कब्रिस्तान के पास पेंटर कॉलोनी पार्क में 75 लाख रुपए की लागत से नई डिस्पेंसरी बनाई जाएगी। इससे क्षेत्र की जनता को चिकित्सा सेवाओं का लाभ मिलेगा। चिकित्सा और स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर रघु शर्मा ने विधानसभा क्षेत्र केकड़ी के दौरे में करीब 350 कार्यों का वीसी करके विकास कार्यों का लोकार्पण और शिलान्यास किया। उन्होंने केकड़ी के राजकीय जिला चिकित्सालय में टाटा ट्रस्ट की ओर से किए गए करीब 21 करोड़ रुपए की लागत के विकास कार्यों का लोकार्पण किया। साथ ही नई सीटी स्कैन मशीन का अवलोकन करते हुए कहा कि राजकीय जिला चिकित्सालय अब 300 बेड्स का हो जाएगा। शर्मा ने अजमेर रोड पर बने नए तहसील भवन का भी लोकार्पण किया।
मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की बजट घोषणाओं के अनुरूप jaipur विकास प्राधिकरण की ओर से शहर में कई विकास कार्य करवाए जा रहे हैं। यातायात सुधार, सौंदर्यीकरण और पर्यटन सुविधाओं के लिए तेज गति से प्रशासनिक और वित्तीय स्वीकृतियां जारी की गई हैं। इस कड़ी में जेडीए सचिव हृदय शर्मा की अध्यक्षता में कई विकास कार्य की वित्तीय स्वीकृति दी गई। इसमें शहर की ट्रैफिक समस्याओं का निदान करने, इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने, सौंदर्यीकरण के तहत प्रस्तावित प्रोजेक्ट B2 bypass चौराहा के लिए 155 करोड़ रुपए की प्रशासनिक और वित्तीय स्वीकृति दी है। मेड़ता नगर पालिका में कचरा निस्तारण की समस्या के लिए पालिका प्रशासन और सरकार काम कर रही है। इस कड़ी में यहां 4 करोड़ की लागत से प्रस्तावित ठोस कचरा निस्तारण संयंत्र की 4 दीवारी का भूमि पूजन किया गया। बोरुंदा रोड पर SLBS school के पास तय की गई जमीन का भूमि पूजन जिले के प्रभारी मंत्री और राजस्व मंत्री हरीश चौधरी ने वर्चुअल माध्यम से किया। झुंझुनू जिले के सूरजगढ़ CHC में अब हाईटेक मेडिकल सुविधाओं का विस्तार हो रहा है। CHC में करीब 20 लाख रुपए की लागत और अत्याधुनिक सुविधाओं वाली मोर्चरी का लोकार्पण विधायक सुभाष पूनिया ने किया। यहां विधायक कोष से digital x-ray machine, oxygen supply system और मोर्चरी की शुरुआत हुई है। भरतपुर के जनूथर PHC को राज्य सरकार ने CHC में क्रमोन्नत कर दिया है। इसके बाद विधायक वाजिब अली और सरपंच गीता देवी करतार सिंह की मौजूदगी में इसका उद्घाटन किया गया। इस दौरान विधायक वाजिब अली ने PHC को CHC में क्रमोन्नत करने की पट्टिका का अनावरण भी किया। विधायक राजेंद्र सिंह बिधूड़ी ने बेगू में कई कार्यों का लोकार्पण और शिलान्यास किया। इससे इलाके में विकास कार्यों को गति मिलेगी। विधायक बिधूड़ी ने 5 करोड़ की लागत से बने CHC भवन का लोकार्पण किया। इसके साथ ही 65 लाख की लागत से बनने वाले ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट का शिलान्यास किया। साथ ही विधायक बिधूड़ी ने बिजली विभाग के अधिशासी अभियंता कार्यालय भवन और 2 लाख लीटर के उच्च जलाशय का लोकार्पण भी किया। इस दौरान विधायक ने मुख्य चिकित्सा अधिकारी को नए CHC भवन में चिकित्सा सेवाएं शुरू करने के निर्देश दिए। सीकर के फतेहपुर में मरीजों की सुविधा के लिए पहला ऑक्सीजन प्लांट बनकर तैयार हो गया है। इससे 50 बेड पर रोगियों को ऑक्सीजन की सुविधा मिलेगी। 55 लाख की लागत से बना ऑक्सीजन प्लांट राजकीय धानुका सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में लगाया गया है। इसमें प्रति मिनट 250 लीटर ऑक्सीजन का उत्पादन होगा।